भारत की राजधानी दिल्ली में 31 दिसंबर को एक वारदात होती है और उस वारदात में हमारी एक बेटी को 12 किलोमीटर तक सोच समझकर घसीटा जाता है और तब तक घसीटा जाता है जब तक उस बेटी की मौत नहीं हो जाती है। वहीं पर दिल्ली पुलिस अगर देखें अपनी छवि को बचाने के लिए, और भाजपा का एक नेता जो पाँच लोग गाड़ी में सवार थे, जिस गाड़ी के नीचे बेटी को घसीटा जा रहा था, उन पाँच नेता लोगों में भाजपा का मनोज मित्तल शामिल है। भाजपा अपने इस नेता को बचाने के लिए और दिल्ली पुलिस अपनी छवि को बचाने के लिए लगातार लगातार इस मामले को कमजोर कर रही है, अपराधियों को बचाया जा रहा है। और उससे बड़ी बात है कि जिस लड़की को तीन दिन के बाद दिल्ली पुलिस मीडिया के सामने लाती है, ये दावा करती है कि वो दिल्ली, वो उस मृत पीड़िता की सहेली है, परिवार का कहना है कि वो उस निधि को जानते ही नहीं है। तो सबसे बड़ी बात है कि 2012 दिसंबर ही था जब निर्भया हुआ था एक दशक पहले, तो यही वो दो राजनीतिक दल थे, भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी, जो उस समय धरने कर रहे थे। देश के प्रधानमंत्री, देश के गृह मंत्री, दिल्ली के मुख्यमंत्री के इस्तीफे मांग रहे थे। आज एक दशक के बाद ठीक दिसंबर 2022 में फिर अपराध होते हैं और ये फिर धरने देते हैं। आज हम सब मांग करते हैं कि भारत की राजधानी दिल्ली, मैं जब आपसे बात कर रही हूं तो दिल्ली के ही आदर्श नगर में हमारी एक बेटी को चाकुओं से गोद दिया गया है। हमारी राजधानी दिल्ली के पांडव नगर में हमारी एक बेटी पर तेजाब फेंक दिया गया है। इसी राजधानी दिल्ली के मंगोलपुरी कंझावला में हमारी इस बेटी को 12 किलोमीटर तक घसीटा जाता है जब तक उसकी मौत नहीं हो जाती। और भारत की राजधानी दिल्ली, जिसे क्राइम कैपिटल या अपराध की राजधानी का टाइटल इन्हीं दोनों राजनीतिक दलों ने 2012 में दिया था, आज भी कायम है। हम उम्मीद करते हैं कि दिल्ली पुलिस मृत पीड़िता का चरित्र हनन करना बंद करे, भाजपा के नेताओं को जो इस अपराध में शामिल है उन्हें बचाना बंद करे और दिल्ली पुलिस के हर दावे की यहां पर पोल खुलती है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पूरी तरह से पीड़िता और उसके परिवार के साथ न्याय मिल जाने तक मजबूती से खड़ी है।
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.